तो भाई भेडिया मूवी आ चुक है और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे भेडिया मूवी के बार में तो कैसी थी ये मूवी आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे अगर तुम लोग ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई कर दो यार किसकी इंतिजार देख रहो अभी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और हाँ इस मुवी में एक पोस्क्रेडिट सीन भी है जिसके बार में भी हम इसी वीडियो में बात करेंगे अगते हैं आप सब्सक्राइब कर C जो फील कर आ रहे हैं भाई मिनको लेक्टम नेक्स लेवल था अगर स्टोरी की बात कुरो तो वरुन धवार एक दिल्ली के लड़के लिखा रहे हैं जो कि अरुनाचर में जा करके अपने किसी प्रोजेक्ट के लिए जाते हैं महा पर जाने के बाद उनको काट देता एक इस movie के लिए इस movie के लिए अगर बात करें इस movie की वी未 एफस की तो इस movie का जो टॉपिक था पुछ सीन्स जहां पर जाकर के शूट के गए हैं वो भाई एक साथ जो ग्रीनी रही है एंड उसको जो वी एफेक्स से चेंज करके और जाले ग्रीनी वेर बेस्ट वीजियोल्स दे रखे हैं पुल तारीफ जिसनी भी करो उतनी ही कम है अब तुम लोग सोच रहोंगे कि मैं कि वीएफेक्स की तनी तारीफ क्यों कर रहों तो भाई तुम लोग मुवी जाकर के देखो तुमको पता चल जाएगा मुवी में क्या है अगर और बात करो एक बॉल्ली वुड की मुवी है तो हाँ भाई तुमको देखके बॉली वुड की पटे गेंर जी तो उन्हों ने लिए अपस करतें इस पोड़से लोगों ने पोस्ते ने नहीं देखा लेकिन जम मैं ऊठके चलने लगा तब यह पोस्ते रिचालो होता है कि यहां पर जो हमारे अभिशेक बैनर जी है वो इनके दर्वाजे की बेल बजा तो कौन है राजकुमार राव एंड अपारशक्ति खुराना जो की आये हैं उनसे कहने के लिए कि भाई तुमको इस तरी को ढूंड़ना होगा और वो जो कमरे के अंदर एंटर करते हैं तो उनको दिखता है वहाँ पर भेडिया तो यह एक पोस्केडिट सीन का तुमको यह भी सेंस बनाता है कि बहुत ही जल्ब इन फ्यूचर में इस त्री 2 भी आने वाली है इस त्री 2 में तुमको वरुन धवन एस भेडिया अपार शक्ति कुरान, राजकुमार राओ, अभिशेक बैर जी यह चारो एक्टर एक साथ दिखेंगे और भाई सबसे मस्त बात तो यह होगी देखने वाली जब यह मूवी आई गया इसकी स्क्रिप्टिंग होगी तो कि स्टार के स्क्रिप्टिंग होगी भाई मैं तो बह दो में